Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 4.5 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। Draw rough sketch of a quadrilateral K L M N. K L M N एक क्वाड्रिलेटरल बनाना है आपको। तो मैंने क्वाड्रिलेटरल यहाँ पे बना लिया है। क्वाड्रिलेटरल होती है एक क्लोज्ड फिगर जो कि चार साइड से मिलके बनती है। तो एक दो तीन चार, ये क्वाड्रिलेटरल है। इस क्वाड्रिलेटरल का नेम करना है बुक के हिसाब से के एल एम एन। तो इसकी नेमिंग कर लेता हूं मैं, यहाँ पे के लिख लेता हूं और यहाँ पे एल और यहाँ पे एम और यहाँ पे एन। नेमिंग करते वक्त ध्यान रहे, आप जिस भी तरफ चलो, चाहे क्लॉकवाइज चलो आप, चाहे एंटी क्लॉकवाइज चलो, जिस भी डायरेक्शन में चलो, लेकिन सीक्वेंस बिल्कुल ठीक रहना चाहिए। के एल एम एन, ऐसा नहीं है के यहाँ लिख दिया, इसको छोड़ के एल यहाँ लिख दिया। ये नेमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसका आपको ध्यान रखना होगा। ये बना दिया मैंने क्वाड्रिलेटरल। आगे कहता है स्टेट। स्टेट का मतलब है लिखिए। चार पार्ट दे रखे हैं आपको, क्या क्या लिखवाना चाहता है। नंबर वन पार्ट से शुरू करते हैं, A part, two pairs of opposite sides. इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर दो अपोजिट साइड्स का पेयर लिखिए। तो अपोजिट का मतलब होता है अपोजिट डायरेक्शन, यानी आमने सामने। जैसे के एल ये साइड हो गई है, इसके सामने आप देखोगे तो आपको ये एन एम दिखाई देगी। तो एक तो ये पेयर जो है ये अपोजिट साइड का पेयर है। दूसरा ये जो एल एम है इसके सामने है के एन, तो एल एम और ये जो के एन है ये अपोजिट साइड्स हैं। तो इसके अंदर दो पेयर होते हैं अपोजिट साइड्स के, वही आपको लिखने हैं। तो लिख देते हैं यहाँ पे, एक पेयर तो हो जाएगा इसका के एल और N M, K L and N M. दूसरा पेयर इसके अंदर के एन और एल एम, ये बड़े वाली sides, K N and L M. तो अपोजिट साइड के इसके अंदर दो ही पेयर होते हैं, आमने सामने वाली साइड्स। बी पार्ट में कहता है two pairs of opposite angles. Opposite का मतलब फिर से आमने सामने वाले। इसके अंदर चार एंगल्स होंगे के एल एम एन। अब आमने अपोजिट का मतलब होगा जो सामने हो गया। एल के सामने कौन होगा? एल के सामने एन होगा, क्योंकि एम तो साथ में है ना, और जो के है ये साथ में है, तो इसके सामने तो ये हो गया। तो एल और एन ये अपोजिट एंगल का एक पेयर हो गया। तो पहले इसे लिख लेते हैं, angle L and angle N. इसी तरह दूसरा पेयर ये हो जाएगा के और एम, ये दोनों एंगल्स आमने सामने हैं, एंगल के एंगल एम। ये एंगल का निशान है, जब आप एंगल लिखते हैं तो एंगल का निशान आप जरूर लगाएं। ये एंगल है, ये angle K and angle M, इसके सामने एम है।
तो ये हो गए अपोजिट एंगल्स। अपोजिट एंगल के भी इसके अंदर दो ही पेयर होते हैं। सी पार्ट पे चलते हैं। Two pairs of adjacent sides. Adjacent का मतलब होता है साथ, साथ वाली। अब साथ वाली साइड्स देखिए, कोई भी एक साइड उठाइए आप, लेट सपोज के एल उठाइए, के एल के साथ में आपको दो साइड्स दिखाई देंगी, के एल के साथ में एल एम भी है और के एल के साथ में के एन भी है। तो कोई भी एक साइड लोगे ना आप, उसके साथ में आपको दो साइड्स दिखाई देंगे। आप कहीं से उठा लीजिए, एल एम को ले लीजिए, एल एम है, एल एम के साथ में एम एन भी है और एल एम के साथ में एल के भी है। के एन ले लीजिए, के एन के साथ में एन एम भी बोली जाएगी और के एन के साथ में के एल भी बोली जाएगी। एडजेसेंट साइड्स के इसके अंदर आपके चार पेयर बन जाते हैं। हमें सिर्फ दो लिखने हैं तो हम दो लिख देते हैं। तो मैं साइड ले लेता हूं एल एम, ये एल एम ली है मैंने, एल एम और एम एन ये साथ साथ है, L M and M N. दूसरी कहीं से कोई भी उठा लीजिए आप, मैं एल एम के साथ की लिख देता हूं दूसरी भी, L M and L के, ये दो एडजेसेंट साइड्स का पेयर हो गया है। डी पार्ट में पूछा है two pairs of adjacent angles. Adjacent आप मतलब समझ गए, साथ वाला या साथ वाली। अब एंगल की बात कर रहा है तो हमें एंगल पे फोकस करना है। मैं कोई भी एक एंगल ले लेता हूं, जैसे कि मैंने एल ले लिया। अब एल के साथ में ये दो हैं, एल के साथ में एम भी है और एल के साथ में के भी है, तो एल और एम ये एडजेसेंट एंगल्स हो गए, एल और के ये एडजेसेंट एंगल्स हो गए हैं। ऐसे ही अगर मैं एन के एडजेसेंट एंगल्स देखूं तो एन और एम ये एडजेसेंट हो गए क्योंकि ये साथ साथ आ रहे हैं, एन और के ये एडजेसेंट एंगल्स हो गए क्योंकि ये साथ साथ आ रहे हैं। आप कोई भी दो लिख दीजिए इसके अंदर पेयर, तो एक तो मैं लिख देता हूं एल और M, angle L and angle M, और दूसरा पेयर में एम और एन लिख देता हूं, angle M and angle N. तो इस क्वेश्चन में आप यही सीखे कि क्वाड्रिलेटरल की अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, अपोजिट साइड्स क्या होते हैं, एडजेसेंट एंगल्स क्या होते हैं और एडजेसेंट साइड्स क्या होते हैं। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।